जय हिंद। देखिए, आज सोमवार का दिन शेयर बाजार के लिए ब्लैक मंडे साबित हुआ। आज बाजार खुलते ही धाराशाही हो गया। शेयर बाजार की भाषा में बोले तो मार्केट क्रैश हो गया। हालांकि इसके कयास कल से लगाए जा रहे थे कि आज बाजार खुलते ही कुछ बड़ा हो सकता है, और बड़ा ये हुआ कि मार्केट नीचे की तरफ धड़ाम हो गया। और सिर्फ भारत का ही शेयर बाजार नहीं, पूरे एशियाई बाजार के यही हाल रहा। संपूर्ण एशियाई बाजार डवाडोल होते हुए नजर आए, नीचे की तरफ लड़खड़ाते हुए नजर आए। इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि आज दिन भर क्या क्या हुआ, आगे क्या हो सकता है और ऐसे में अब हमारी आगे की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। शुरुआत करते हैं एनएसई के Nifty से। देखिए, Nifty आज क्लोज हुआ पंद्रह हज़ार आठ सौ तिरसठ पर तीन सौ बिरासी अंकों के गिरावट के साथ, जबकि Nifty ओपन हुआ था पंद्रह हज़ार आठ सौ सड़सठ पर, और जब आप इसका प्रीवियस क्लोजिंग देखेंगे वो हुआ था सोलह हज़ार दो सौ पैंतालीस पर। अब आप क्रोनोलॉजी समझिए, जहां पर इसका प्रीवियस क्लोजिंग हुआ था उससे भी कम पर आज ओपन हुआ, और जहां ओपन हुआ था उससे भी कम पर आज क्लोज हुआ। अब कल क्या हो सकता है, इस हिसाब से कल जो शेयर बाजार ओपन होगा तो वो आज जहां क्लोज हुआ है इससे भी कम पर ओपन होगा, और जब कल क्लोज होगा तो उससे भी कम पर क्लोज होगा। ऐसी संभावना ऐसा हो सकता है, इस स्थिति को देखते हुए ऐसा कहा जा सकता है। और समझिए, Nifty का जो बावन वीक का हाई है अठारह हज़ार छः सौ चार है। अगर बीएसई के Sensex का बात करें तो Sensex आज क्लोज हुआ था बावन हज़ार आठ सौ बयालीस पर, वो भी एक हज़ार चार सौ इक्यानवे अंकों की गिरावट के साथ। एक दिन में इतनी बड़ी अंकों की गिरावट काफ़ी बड़ी बात होती है शेयर बाजार में। लाखों करोड़ों रुपए सिर्फ एक दिन में डूब गए हैं इस बीएसई में। Sensex आज ओपन हुआ था तिरपन हज़ार एक सौ बहत्तर पर, और इसकी जो प्रीवियस क्लोजिंग है वो है चौवन हज़ार तीन सौ तैंतीस। और यहाँ आप क्रोनोलॉजी समझिए कि जहाँ पर प्रीवियस इसका क्लोजिंग हुआ था उससे भी कम पर आज ओपन हुआ, और जहाँ पर आज Sensex ओपन हुआ था उससे भी कम पर आज बंद हुआ। अब समझिए, Sensex का जो बावन वीक का हाई है वो है बासठ हज़ार दो सौ पैंतालीस। कहाँ हम लोग सपना सजो के बैठे थे कि अगर सब कुछ ठीक चलता तो Sensex अभी तक पैंसठ हज़ार के लेवल को पार कर गया रहता। पैंसठ हज़ार के बाद छोड़िए, बासठ हज़ार से खिसक कर आ गया बावन हज़ार पर, लगभग दस हज़ार अंकों की गिरावट हुई है सिर्फ दो तीन माह में। अब समझिए, Nifty का जो सपोर्ट लेवल है, क्योंकि रेजिस्टेंस लेवल को तो ये भूल जाइए, तो जो सपोर्ट लेवल है Nifty का वो है पंद्रह हज़ार सात सौ अठहत्तर। ये एकदम स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। और अगर Sensex की सपोर्ट लेवल की बात करें तो Sensex का सपोर्ट लेवल है बावन हज़ार छः सौ चौरासी। अगर इस सपोर्ट लेवल को तोड़ देता है Sensex तो पचास हज़ार के लेवल तक ये चला जाएगा। अब आप कारण समझिए किस कारण से आखिर मार्केट क्रैश हुआ, ऐसा क्यों हुआ, समझेंगे। जो सबसे पहला कारण है रूस और यूक्रेन का जो झगड़ा चल रहा है, आपको पता है। यूक्रेन की पहले बात करते हैं। यूक्रेन के जो राष्ट्रपति है जेलेंस्की, इनको अच्छे तरह से पता है कि ये रूस से टक्कर नहीं ले पाएंगे। ये अमेरिका और नाटो वालों के मतलब बढ़ावा देने के चलते युद्ध में कूद गए और अभी अकेले पड़ गए हैं, लेकिन फिर भी झुकने को तैयार नहीं है। वहीं अगर रूस की बात करें तो रूस के जो राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, ये इतने जिद्दी आदमी हैं कि भले इनका जो आर्थिक नुकसान हो रहा है वो तो अलग बात है, ये अपने देश में Share market को बंद करा दें ताकि वह trading नहीं हो सके, इनके इन्वेस्टर को नुकसान नहीं हो सके। मूडीज ने इनके देश के जो शेयर बाजार है उसकी रेटिंग घटा दी है और जंक लिस्ट में डाल दिया है। इनके जो रूबल है, वहाँ का जो रुपया है तीस परसेंट डॉलर के मुकाबले तीस से पैंतीस परसेंट टूट चुका है, लेकिन ये अभी भी झुकने को तैयार नहीं है। और इनको अच्छी तरह पता है कि ये अगर लड़ाई लंबा चलता है तो आर्थिक नुकसान के चलते इनको पीछे हटना पड़ेगा, उसके बाद लड़ाई अपने आप बंद हो जाएगी। दूसरा जो कारण है क्रूड ऑयल का। देखिए, रूस और यूक्रेन के चलते क्रूड ऑयल का प्राइस लगातार बढ़ते जा रहा है, एकदम अपने उच्चतम हाई पर है एक सौ अड़तीस डॉलर प्रति बैरल। यह दो के बाद से सबसे अधिक है। अगर क्रूड ऑयल का दाम बढ़ेगा तो पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ेगा, फिर जो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा होता है वो बढ़ जाएगा। आसान भाषा में कहें तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, महंगाई बढ़ जाएगी, इसका असर आपकी जेब पर पड़ने वाला है। तीसरा कारण है भारतीय रुपया डॉलर के मुकाबले आज काफ़ी कमजोर नजर आया, सतहत्तर रुपया पर ट्रेड करते नजर आया हमारा भारतीय रुपया डॉलर के मुकाबले। इन बीच एफ I I वालों की सेलिंग लगातार जारी है, विदेशी निवेशक जो है माल लगातार दबा के बेच रहे हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि डी I वाले अभी भी बाइंग कर रहे हैं, यह थोड़ा सा राहत देने वाला खबर है। तीसरा कारण है गोल्ड यानी कि सोना, इसका प्राइस लगातार बढ़ते जा रहा है। दस ग्राम गोल्ड का कीमत बढ़कर चौबीस कैरेट गोल्ड का कीमत बढ़कर हो गया बावन हज़ार दो सौ चालीस रुपया। अब इससे क्या होगा कि जो रिटेल निवेशक हैं शेयर बाजार को छोड़कर सोना की तरफ अपना रुख करेंगे, क्योंकि ये सोना का प्राइस लगातार बढ़ रहा है, तो इस ये अपने तरफ रिटेल निवेशकों को आकर्षित करेगा। इस बीच अच्छी खबर ये भी आई है कि जो मोदी हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री, उन्होंने रूस के राष्ट्रपति से युद्ध को रोकने के लिए बातचीत की है और अब ये यूक्रेन के राष्ट्रपति से भी बात करेंगे झगड़ा को रोकने के लिए। ये एक सराहनीय कदम है। मोदी जी अगर ऐसा करते हैं और युद्ध को रुकवा देते हैं तो पूरी दुनिया के लिए एक मानवता का काम होगा। हालांकि बाइडेन से ऐसी अपेक्षा नहीं की जा सकती, हालांकि बाइडेन चाहे तो रुकवा सकते हैं। और आप गहराई से देखेंगे, जियो पॉलिटिक्स को समझेंगे तो इस युद्ध के होने के पीछे सिर्फ दो लोगों का हाथ है। यहाँ सामान्यतः हम लोग को यह दिख रहा है कि युद्ध हो रहा है रसिया और यूक्रेन के बीच में, लेकिन इसके पीछे जो मेन दो लोगों का हाथ है वो है एक अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन का और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग का। और ये कभी नहीं चाहेंगे कि युद्ध को रुकवाया जा सके, लेकिन हमारे देश की सरकार ने यह पहल की है, इसके लिए देश की सरकार की सराहना की जानी चाहिए। अब बात करते हैं आज कौन कौन से शेयर चढ़े, कौन कौन से उतरे। तो जो टॉप गेनर है उसमें O N G C, Hindalco, Coal India और टाटा स्टील जैसे शेयर्स खूब चढ़े, जबकि टॉप लूजर्स लूजर्स में Maruti Suzuki, Tata Motors, Tata Motors की पिटाई लगातार जारी है कई दिनों से, लार्जन और टर्बो जैसे कंपनियां शामिल हैं, इनकी शेयर्स के प्राइस आज काफ़ी गिरे। तो देखिए शेयर बाजार इसी का नाम है, बाजार चढ़ता है उतरता है, क्रैश होते रहता है, समय समय पर होते रहता है। इससे हमें डरने घबराने की बात नहीं है। अभी बस आप अस्थायी रूप से बने रहिए, पैनिक सेलिंग नहीं कीजिए, घबरा के शेयर बेचिए नहीं, नहीं तो फिर आपको ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। आज मार्केट गिरा है, कल जरूर उठेगा, फिर आपका पोर्टफोलियो ग्रीन निशान में आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे जरूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।